ये तंजानिया का वाइरल वीडियो है इस वीडियो में आपको दिखाई दे रहा है कि एक यात्री विमान समंदर में लैंड कर चुका है धियां दरसल ये एक हादसा है जो तंजानिया में हुआ एक यात्री विमान हादसे का शिकार होता है इस विमान में 43 यात्री थे ये जो प्लेन है वो विक्टोरिया जील में डूब गया इस हादसे में करेव 19 लोगों के मारे जाने की खबर है तंजानिया के लेक विक्टोरिया में बीते रविवार को एक यात्री विमान दुरगटना ग्रस्त होता है BBC News अफ्रीका के रिपोर्ट के मुताबिक मवांजा से बुकोबा जा रहे है विमान में 43 स्यात्री सवार थे और इनमें से 19 की मौत हो गई तंजानिया की पुलिस ने बताया कि एक यात्री विमान खराब मौसम की वज़ा से रविवार तड़के विक्टोरिया जील में गिर गया प्लेन को उत्तर पश्चिम्स शहर बोकोबा में लैंड करना था उसी दोरान ये हादसा हुआ इसके साथ ही पुलिस ने बताया कि यात्री को बचाने के लिए तमाम ऑपरेशन्स किये गए इस घटना के कई वीडियो भी सामने आये हैं जैसे हमने आपको दिखाया भी है इसमें दिखाई दे रहा है कि कैसे प्लेन जील में डूबा हुआ है नाओं में सवार होकर सुरक्षावल की टीम रहात और बचाओ के कारे में जुटी हुई है इसके अलावा जिल लोगों को रिस्क्यू कर लिया गया वो भी जील के किनारे खड़े होकर इस घटना को देख रहे थे दुनिया भर में अब ये वीडियो वाइरल है और जिसने भी पहले सिर्फ इन तस्वीरों को देखा वो देखकर हैरान रह गया कि आखिर एक विमान कैसे जील में लाइन कर सकता है लेकिन जब इस घटना की पूरी सचाई दुनिया के सामने आई तो मालूम हुआ कि ये दरसल एक दुर घटना थी जहां विमान जील में डूब गया और इसमें जिसमें करीब 19 लोगों की मौत हो गई ब्यूरो रिपॉर्ट भारत तक जयमाने जयमाने अजयाद एयाद यो तुमे पता coheroth जयाद एयाद एयाद जयाद पर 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 झाल झाल